नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। हम लोग bihar ssc inter level के प्लेटफॉर्म बुक के प्रैक्टिस सेट देख रहे हैं। आज प्रैक्टिस सेट नंबर है 20। इसमें 150 प्रश्न दिया गया है और सारे प्रश्नों को डिटेल सॉल्यूशन किया गया है। और हाँ, bihar ssc inter level के फॉर्म भरने की तिथि भी एक महीना बढ़ गया है, इसलिए आप अब आराम से फॉर्म भरिए ताकि कोई उसमें गलती ना हो। तो आइए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है कि किस योजना में कृषि तथा संबंधित क्षेत्रों में औसत विकास दर सर्वाधिक रही है? किस योजना में कृषि तथा संबंधित क्षेत्रों में औसत विकास दर सर्वाधिक रही? और इसका आंसर हो जाएगा सी, आठवीं योजना 1992 से लेकर 97 तक। आठवीं योजना 1992 से 97 में कृषि तथा संबंधित क्षेत्रों में औसत विकास दर सर्वाधिक रही। आठवीं पंचवर्षीय योजना पहली योजना थी जिसने दशकों से जारी विशिष्ट आर्थिक यानी सूक्ष्म आर्थिक नीतियों का आत्मनिरीक्षण किया था। नेक्स्ट है, एक छाया कठपुतली थिएटर परंपरा थेलुबोम्मलत्ता किस राज्य से संबंधित है? थेलुबोम्मलत्ता किस राज्य से संबंधित है? और इसका आंसर हो जाएगा बी, आंध्र प्रदेश से। एक छाया कठपुतली थिएटर परंपरा थेलुबोम्मलत्ता आंध्र प्रदेश राज्य से संबंधित है। आंध्र प्रदेश में इसे थेलुबोम्मलत्ता तथा तमिलनाडु में बोम्मलत्तम कहते हैं। ये कठपुतलियाँ बकरी की खाल से बनी होती है। ये दोनों तरफ से प्राकृतिक रंगों से रंगी गई होती है। गेगुल गोम्बे जो है वो कर्नाटक का छाया नाट्य है। नेक्स्ट है, भारत सरकार द्वारा नियुक्त तापस मजुमदार समिति का संबंध निम्नलिखित में से किससे था? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, 6 से 14 आयु वर्ग के बच्चों को स्कूली शिक्षा व्यवस्था में शामिल करने से। भारत सरकार द्वारा वर्ष 1999 में गठित तापस मजुमदार समिति का संबंध 6 से 14 आयु वर्ग के सभी बच्चों को स्कूली शिक्षा व्यवस्था में शामिल करना और संविधान के 86वें संशोधन अधिनियम 2002 के अंतर्गत इसे अनिवार्य रूप से लागू भी कर दिया गया है। नेक्स्ट है, मंगल पांडे किस राज्य से थे? मंगल पांडे किस राज्य से थे? और इसका सही आंसर हो जाएगा बी, उत्तर प्रदेश से। बैरकपुर छावनी के 34वां रेजिमेंट का सिपाही मंगल पांडे था, जिनका जन्म उत्तर प्रदेश के बलिया जिला में हुआ था। 29 मार्च 1857 को इन्होंने विद्रोह किया था। नेक्स्ट है, भारत में प्रोजेक्ट टाइगर कब शुरू की गई? भारत में प्रोजेक्ट टाइगर कब शुरू की गई? और इसका सही आंसर हो जाएगा बी, 1973 ईस्वी में। भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत 1973 में किया गया। अप्रैल 1973 में इसकी शुरुआत हुई और प्रोजेक्ट एलिफेंटा 1992 में प्रारंभ किया गया था।
आज हम बात करने वाले हैं बीएसएससी की बेस्ट बुक चक्षु प्रकाशन की। बीएसएससी द्वितीय इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2024 की यह एक बेहतरीन बुक है।
चक्षु प्रकाशन की ये बुक पूर्णतः BSSC के द्वारा पूछे गए सवालों के आधार पर विशेषज्ञों द्वारा तैयार किया गया है। इसमें 15 प्रैक्टिस सेट दिया गया है। लगभग 2000 प्लस बहुविकल्पीय प्रश्न है जिसे काफ़ी अच्छे तरीके से व्याख्या किया गया है। इस बार काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी है। अगर आप अपनी सफलता को और मजबूती देना चाहते हैं तो ये बुक आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। आप लोग इसे ज़रूर पढ़ें, एक बार इन प्रश्नों को अभ्यास जरूर करें। चक्षु प्रकाशन की ये प्रैक्टिस सेट।
2 अक्टूबर को गांधी जी के अलावे और किस महापुरुष का जन्मदिन है? 2 अक्टूबर को, तो 2 अक्टूबर को दो महापुरुषों के जन्मदिन है, एक गांधी जी का है और दूसरा जो है वो है लाल बहादुर शास्त्री का। आंसर हो जाएगा सी, लाल बहादुर शास्त्री का। गांधी जी का जन्म 2 अक्टूबर 1869 ईस्वी को हुआ था और शास्त्री जी का जन्म 2 अक्टूबर 1904 ईस्वी को हुआ था। नेक्स्ट है, बद्रीनाथ स्थित है कहाँ? बद्रीनाथ स्थित है और इसका सही आंसर हो जाएगा ए, अलकनंदा में। बद्रीनाथ स्थित है अलकनंदा में। लुधियाना स्थित है कहाँ? तो सतलज नदी के किनारे। अहमदाबाद साबरमती के पास। आगरा दिल्ली स्थित है यमुना नदी के किनारे। नेक्स्ट है, भारत रत्न दिया जाता है और इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, भारत रत्न दिया जाता है राष्ट्रपति के द्वारा, वो भी 26 जनवरी को। भारत रत्न 26 जनवरी को गणतंत्रता दिवस के अवसर पर राष्ट्रपति द्वारा दिया जाता है। भारत रत्न की शुरुआत कब हुई है? तो शुरुआत हुई है 1954 ईस्वी में और ये भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है। यह एक कांस्य से निर्मित पीपल की पत्री के आकृति का होता है। इसके अगले भाग में सूर्य की आकृति अंकित होता है और इसके पृष्ठ भाग में अशोक चक्र और सत्यमेव जयते अंकित होता है। नेक्स्ट है, यूनेस्को में सी का अर्थ होता है। यूनेस्को में सी का अर्थ होता है और इसका सही आंसर होगा ए, कल्चरल। यूनेस्को में सी का अर्थ होता है कल्चरल। यूनेस्को का पूरा नाम है United Nation Educational Scientific and Cultural Organization. इसकी स्थापना हुई थी 16 नवंबर 1945 को। यूनेस्को की स्थापना हुई थी 16 नवंबर 1945 को। नेक्स्ट है, नोवाक जोकोविच एक पेशेवर टेनिस खिलाड़ी है, उनका संबंध किस देश से है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सर्बिया से। नोवाक जोकोविच का पेशेवर टेनिस खिलाड़ी, उनका संबंध सर्बिया देश से है। सबसे अधिक ग्रैंड स्लैम यानी 24 ग्रैंड स्लैम नोवाक जोकोविच ने जीता है, जो कि एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में फर्स्ट पास्ट the post यानी सर्वाधिक मत प्राप्त व्यक्ति की विजय का प्रावधान किस देश के संविधान से अंगीकृत किया गया है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ब्रिटेन देश के संविधान से ये लिया गया है। FPTP यानी first past the post system, जो उम्मीदवार अधिकतम मत प्राप्त करता है वही चुनाव में विजय होता है। FPTP system की सबसे सरल चुनाव प्रणाली माना जाता है। FPTP में मतदाताओं को लोगों और दलों के मध्य चयन करने की अनुमति प्रदान करता है। नेक्स्ट प्रश्न है, कार्टोजेना प्रोटोकॉल संबंधित है। कार्टोजेना प्रोटोकॉल संबंधित है किससे है? सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, जैव विविधता से है। कार्टोजेना प्रोटोकॉल 11 सितंबर 2003 से प्रभावी है, जो जैव विविधता से है। अंतर्राष्ट्रीय मानव पर्यावरण सम्मेलन स्टॉकहोम 1972 का संबंध पर्यावरण से है। अगर हेलसिंकी सम्मेलन 1974 की बात करें तो उसका संबंध समुद्री पर्यावरण से था। बीना सम्मेलन 1985 का संबंध ओजोन संरक्षण से है और पेरिस सम्मेलन 2015 का संबंध है जलवायु परिवर्तन से है। नेक्स्ट है, सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय किसके पास है? सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, डॉक्टर वीरेंद्र कुमार के पास है सामाजिक और अधिकारिता मंत्रालय। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन भारत में सामुदायिक विकास के मुख्य निर्माता कहलाते हैं? आंसर हो जाएगा ए, SK day. Bharat में सामुदायिक विकास के मुख्य निर्माता SK day कहलाते हैं। सुरेंद्र कुमार डे भारत के प्रथम सहकारिता एवं पंचायती राज मंत्री थे। वर्ष 1952 में भारत सरकार द्वारा सामुदायिक विकास कार्यक्रम का प्रारंभ कराने में इनका महत्वपूर्ण योगदान था। सामुदायिक विकास कार्यक्रम की शुरुआत कब हुई थी? तो 2 अक्टूबर 1952 को। नेक्स्ट है, बिहार बजट 2023-24 कितना का है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, 2,61,885.40 करोड़ का बिहार बजट है 2023-24 का। नेक्स्ट है, भारत के संविधान में पंचायतों तथा नगर पालिकाओं से संबंध 73वें एवं 74वें संवैधानिक संशोधन जब हुए उस समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? और इसका सही आंसर हो जाएगा सी, PV Narasimha Rao थे, जब 73वां एवं 74वां संविधान संशोधन हुआ था। PV Narasimha Rao का कार्यकाल था 1991 से लेकर 96 के मध्य, और 73वां 74वां संविधान संशोधन पंचायतों एवं नगर पालिकाओं से संबंधित है। अगले प्रश्न में चलते हैं कि निम्नलिखित में से कृष्णा नदी की एक सहायक नदी कौन सी है? कृष्णा नदी की एक सहायक नदी कौन सी है? और इसका सही आंसर हो जाएगा बी, घाट प्रभा। घाट प्रभा कृष्णा नदी की एक सहायक नदी है। कृष्णा नदी प्रायद्वीपीय भारत की दूसरी सबसे बड़ी नदी है। महाबलेश्वर के निकट पश्चिमी घाट से निकलकर दक्षिण पूर्व दिशा में 1401 किलोमीटर की लंबाई में ये बहती है। तुंगभद्रा एवं भीमा इसकी प्रमुख सहायक नदियां हैं। कोयना, यरला, बरना, पचगंगा, दूधगंगा, घाटप्रभा, मालप्रभा, मूसी आदि इसकी अन्य सहायक नदियां हैं। और कृष्णा नदी डेल्टा बनाती है, बंगाल की खाड़ी में गिरती है। नेक्स्ट प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट काउंसिल द्वारा 2024 में T20 cricket विश्व कप की मेजबानी किस देश को सौंपा गया है? सही जवाब हो जाएगा सी, दोनों ए और बी, अमेरिका और वेस्टइंडीज को सौंपा गया है। वनडे क्रिकेट विश्व कप 2023 की मेजबानी भारत कर रहा है।
नेक्स्ट है, भारत के नए अटॉर्नी जनरल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी are Venkataramani. Bharat के नए अटॉर्नी जनरल के रूप में are Venkataramani को नियुक्त किया गया है। सॉलिसिटर जनरल यानी महाधिवक्ता तुषार मेहता हैं। सीबीसी यानी केंद्रीय सतर्कता आयुक्त हैं प्रवीण कुमार श्रीवास्तव और मुख्य सूचना आयुक्त हैं यशवर्धन कुमार सिन्हा। अगले प्रश्न पे चलते हैं कि revolutionary other story of how India won its freedom पुस्तक के लेखक कौन है? और इसका सही आंसर हो जाएगा D Sanjeev Sanyal. Revolutionary the other story of how India won its freedom पुस्तक के लेखक है संजीव सन्याल। अंबेडकर ए लाइफ पुस्तक के लेखक शशि थरूर है। A life in the shadow पुस्तक के लेखक हैं AS Dulat. Next है, जर्मनी के नए चांसलर कौन बने? आंसर हो जाएगा सी ओलाफ स्कोलेज। जर्मनी के नए चांसलर ओलाफ स्कोलेज बने हैं। इसने एंजेला मार्केल को 16 साल का राज को समाप्त किया। नेक्स्ट प्रश्न है कि विश्व में रेल मार्ग का सर्वाधिक विस्तार किस देश में है? सही जवाब हो जाएगा ए अमेरिका में। विश्व में रेल मार्ग का सर्वाधिक विस्तार अमेरिका देश में है। नेक्स्ट देखते हैं कि लोकनायक जयप्रकाश नारायण को भारत रत्न किस वर्ष दिया गया था? जेपी को भारत रत्न किस वर्ष दिया गया था? सही आंसर हो जाएगा बी 1999 ईस्वी में दिया गया था। कुछ प्रमुख भारत रत्न जिनका दिया गया है, पूछा जाता है कि मदर टेरेसा को तो 1980 में, विनोबा भावे को 1983 में, नेल्सन मंडेला को 1990 में, राजीव गांधी को 1991 में, वल्लभ भाई पटेल को 1991 में, डॉक्टर APJ Abdul Kalam को 1997 में और सचिन तेंदुलकर को 2014 में दिया गया है। पहले खिलाड़ी हैं सचिन तेंदुलकर जिन्हें भारत रत्न दिया गया है। उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन होता है और इसका आंसर हो जाएगा बी 21 जून। उत्तरी गोलार्ध का सबसे बड़ा दिन 21 जून का होता है, जब सूर्य 12 बजे कर्क रेखा पर ऊर्ध्वाधर होता है। 22 दिसंबर को दक्षिणी गोलार्ध सूर्य के सम्मुख रहता है। इस समय उत्तरी गोलार्ध में सूर्य तिरछा होता है, जिससे रात सबसे लंबी होती है। नेक्स्ट है, अशोक के किस शिलालेख में आत्मनियंत्रण की शिक्षा दी गई है? आत्मनियंत्रण की, और इसका आंसर हो जाएगा बी छठे शिलालेख में। प्रथम में पशु बलि की निंदा की गई है, द्वितीय में मनुष्य एवं पशु के चिकित्सा की व्यवस्था किया गया है, तृतीय शिलालेख में हर पांचवें ऐसे राजकीय अधिकारियों के दौरे पर जाने का निर्देश दिया गया है, चौथे में मेरी घोष के स्थान पर धम्म घोष का नारा, पांचवें शिलालेख में धर्म महामंत्रों की नियुक्ति की गई है, छठे शिलालेख में आत्मनियंत्रण के बारे में बताया गया है, सातवें और आठवें में तीर्थ यात्रा के बारे में, नौवें शिलालेख में सच्ची भेंट शिष्टाचार का और 10वें शिलालेख में राजा तथा उच्च पदाधिकारी हर क्षण प्रजा के बारे में सोचे, ये लिखा गया है, शिक्षा दी गई है।
1757 में प्लासी के युद्ध में सिराजुद्दौला के साथ किसने विश्वासघात किया था? सिराजुद्दौला के साथ, और इसका आंसर हो जाएगा सी, मीर जाफर। सिराजुद्दौला के सेनापति मीर जाफर ने उसके साथ विश्वासघात किया, जिसके कारण 1757 में प्लासी के युद्ध में उसकी हार हुई। प्लासी का युद्ध कब हुआ था? तो 23 जून 1757 के रॉबर्ट क्लाइव अंग्रेजों का नेतृत्व कर रहे थे। मीर जाफर के पुत्र मीरन के कहने पर मोहम्मद बेग ने सिराजुद्दौला को हत्या कर दी। प्लासी के युद्ध के समय आलमगीर द्वितीय मुगल बादशाह था। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं कि पटना उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई? पटना उच्च न्यायालय की, और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 1916 ईस्वी में। और पटना विश्वविद्यालय की स्थापना हुई 1917 ईस्वी में। अगले प्रश्न पे चलते हैं, बिहार में प्रखंडों की संख्या कितनी है? बिहार में प्रखंडों की संख्या, आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 534। प्रमंडल की संख्या 9 है, अनुमंडल की संख्या 101 है, पुलिस जिला 40 है, जिला 38 है और बिहार में पुलिस स्टेशन 1064 है। नेक्स्ट है, निम्न में से बिहार की सबसे ऊंची पहाड़ी कौन सी है? और इसका आंसर हो जाएगा सी, कैमूर की पहाड़ी सबसे ऊंची पहाड़ी है। रानीदीत पहाड़ी कहाँ स्थित है? गया जिला में। बराबर पहाड़ी जहानाबाद में, खड़गपुर पहाड़ी मुंगेर में और राजगीर पहाड़ी स्थित है कहाँ? तो नालंदा में। नेक्स्ट है, मड़ुआ रागी के उत्पादन में बिहार का देश में स्थान क्या है? सही आंसर हो जाएगा ए, प्रथम है। मड़ुआ के उत्पादन में बिहार का देश में स्थान प्रथम है। गेहूं के उत्पादन में बिहार का स्थान देश में छठा है। चना उत्पादन में बिहार का स्थान देश का छठा है। जूट उत्पादन में बिहार देश में दूसरा स्थान पे है। तंबाकू में भी बिहार का स्थान तीसरा है। गन्ना उत्पादन में उत्तर प्रदेश का स्थान देश में प्रथम है। नेक्स्ट प्रश्न है, बिहार को कितने कृषि प्रदेशों में बांटा गया है? और इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए 8। बिहार को 8 कृषि प्रदेशों में बांटा गया है, जो उत्तर बिहार के भावर क्षेत्र एवं मैदानी प्रदेश, कैमूर का पठारी क्षेत्र, दक्षिण बिहार का टाल क्षेत्र, शुष्क प्रदेश क्षेत्र उसमें शामिल है। निम्न में सबसे बड़ी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? सही जवाब हो जाएगा सी, एंडीज। एंडीज पर्वत श्रृंखला विश्व की सबसे बड़ी पर्वत श्रृंखला है। यह दक्षिण अमेरिकी महाद्वीप के पश्चिमी तट पर उत्तर से दक्षिण तक 7000 किलोमीटर से अधिक क्षेत्र में फैली हुई है और इसकी सबसे ऊंची चोटी है एकांगुआ। एकांगुआ विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत है, जो मृत ज्वालामुखी है। और एंडीज पर्वत की दूसरी सर्वोच्च चोटी ओजस डेल सलाडो है, जो एक प्रसुप्त ज्वालामुखी है। एंडीज पर्वत पर ही विश्व के सबसे ऊंची सक्रिय ज्वालामुखी माउंट कोटोपैक्सी भी स्थित है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन कब शुरू किया गया है? राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन कब शुरू किया गया है? और इसका सही आंसर हो जाएगा सी, अप्रैल 2005। राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन शुरू किया गया अप्रैल 2005 को। नेक्स्ट है, हिजरी संवत आरंभ हुआ और इसका सही आंसर हो जाएगा डी, 622 ईस्वी को पैगंबर के मक्का से मदीना की यात्रा इस्लाम जगत में मुस्लिम संवत या हिजरी संवत के नाम से जाना जाता है। हजरत मोहम्मद साहब इस्लाम धर्म के संस्थापक थे। हजरत मोहम्मद का जन्म 570 ईस्वी में मक्का में हुआ था। हजरत मोहम्मद को 610 ईस्वी में मक्का के पास हीरा नामक गुफा में ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। इन्होंने खदीजा नामक एक विधवा से शादी किया था और देवदूत ग्रेबियल ने पैगंबर मोहम्मद को कुरान अरबी भाषा में संप्रेषित किया था। नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत की तटरेखा की कुल लंबाई लगभग कितनी है? और इसका सही आंसर हो जाएगा बी 7500 किलोमीटर भारत की तटीय रेखा की कुल लंबाई है। भारत की कुल तटीय सीमा की लंबाई द्वीपों सहित 7516.6 किलोमीटर है। नेक्स्ट है लोएस पठार स्थित है और इसका आंसर हो जाएगा बी चीन में। लोएस पठार चीन में स्थित है। अनातोलिया का पठार तुर्की में है। चियापास का पठार मैक्सिको में है। शान पठार म्यांमार में है। पोतबार पठार कहाँ है? तो पाकिस्तान में है। मेघ गर्जन वायुमंडल के किस परत में होता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए क्षोभ मंडल में। सभी प्रकार का मौसमी परिवर्तन क्षोभ मंडल में होता है, जैसे मेघ गर्जन, बिजली चमकना, वर्षा, तूफान आदि। क्षोभ मंडल को मौसमी मंडल या परिवर्तनकारी मंडल कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है 1565 ईस्वी में कौन सा युद्ध हुआ था? 1565 में कौन सा युद्ध हुआ था? और सही जवाब हो जाएगा बी तालिकोटा का युद्ध। 1565 तालिकोटा का युद्ध या राजसी तांगड़ी का युद्ध में बरार को छोड़ चारों बहमनी राज, बरार को छोड़ कौन कौन चार बहमनी राज? बीजापुर, गोलकुंडा, अहमदनगर और बीदर की संयुक्त सेना ने विजयनगर को पराजित किया। विजयनगर राज की स्थापना हरिहर एवं बुक्का द्वारा 1336 ईस्वी में किया गया था। नेक्स्ट है जेरूसलम निम्न में से किसका तीर्थ यात्रा स्थल नहीं है? जेरूसलम निम्न में से किसका तीर्थ यात्रा स्थल नहीं है? और इसका आंसर हो जाएगा बी पारसी का। जेरूसलम पारसी धर्म की तीर्थ यात्रा स्थल नहीं है। अगर लुम्बिनी की बात करें तो यह स्थान नेपाल में है, बौद्ध धर्म के लिए प्रसिद्ध है। वेटिकन सिटी रोम इटली में है, ईसाई धर्म के लिए। विटेनबर्ग जर्मनी में है, प्रोटेस्टेंट है। मक्का सऊदी अरब इस्लाम के लिए है। धार्मिक कविताओं का संग्रह कुराल किस भाषा में है? सही आंसर हो जाएगा बी तमिल भाषा में। धार्मिक कविताओं का संग्रह कुराल तमिल भाषा में है। कुराल की रचना तिरुवल्लूर द्वारा तमिल भाषा में की गई है। तमिल कवियों का संगम पांड्य वंश के राजकीय संरक्षण में आयोजित किया गया था। नेक्स्ट है सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस की अध्यक्षता से कब त्याग पत्र दिया? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1939 के। 1939 के त्रिपुरी कांग्रेस अधिवेशन में सुभाष चंद्र बोस ने महात्मा गांधी के उम्मीदवार पट्टा भाई सीतारामैया को पराजित कर अध्यक्ष चुने गए और उसी वर्ष कांग्रेस से त्यागपत्र देकर फॉरवर्ड ब्लॉक नामक दल की स्थापना की। आज़ाद हिंद फौज से संबंध सुभाष चंद्र बोस, कैप्टन मोहन सिंह और रास बिहारी बोस हैं। नेक्स्ट है आकार और बनावट की दृष्टि से पृथ्वी किस ग्रह के समान है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ए, शुक्र ग्रह के समान है। शुक्र ग्रह का द्रव्यमान पृथ्वी के द्रव्यमान का 81.5% है। शुक्र ग्रह पृथ्वी का निकटतम सबसे चमकीला एवं सबसे गर्म ग्रह है, इसलिए शुक्र को पृथ्वी का जुड़वा बहन कहा जाता है। नेक्स्ट है, मकबरा निर्माण शैली का जन्मदाता किसे माना जाता है? मकबरा निर्माण शैली, और इसका आंसर हो जाएगा सी, इल्तुतमिश को। मकबरा निर्माण शैली का जन्मदाता भारत में इल्तुतमिश को माना जाता है। सल्तनत काल के प्रारंभ में भारत में पूर्णतः इस्लामिक शैली का मकबरा बलबन का मकबरा और निजामत खां का मकबरा है। निजामत खां का मकबरा अलाउद्दीन खिलजी द्वारा बनाया गया है और भारत में पहला मकबरा इल्तुतमिश ने अपने पुत्र के लिए दिल्ली के सुल्तानगढ़ी में बनवाया था। नेक्स्ट है, तंजानिया का पुराना नाम था तंजानिया का, और इसका सही आंसर हो जाएगा ए, टैंगानिका। तंजानिया का पुराना नाम था टैंगानिका। इथोपिया का पुराना नाम था अबिसीनिया। अंकारा का पुराना नाम था अंगोरा। जकार्ता का पुराना नाम था बटाविया और म्यांमार का पुराना नाम था बर्मा। और श्याम जो है नया नाम है, उसका पुराना नाम क्या था? तो वो थाईलैंड था। नेक्स्ट है, कश्मीर का प्रथम मुस्लिम शासक था, और इसका आंसर हो जाएगा ए, शाह मीर। कश्मीर का प्रथम मुस्लिम शासक शाह मीर था। आप गलती से जैन अल आब्दीन मत मार दीजिएगा, जैन अल आब्दीन को कश्मीर का अकबर कहा जाता है। नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सूरत अधिवेशन हुआ था। सूरत अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, 1907 में। कब हुआ था? 1907 में हुआ था सूरत अधिवेशन। रास बिहारी घोष की अध्यक्षता में किया गया था सूरत अधिवेशन। 1885 में कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन 72 प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित विकल्पों में सुमेलित क्रम चुने, और इसका आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। सरस्वती सम्मान 2022 शिवशंकरी को मिला है, ना कि माधव हाडा को। व्यास सम्मान 2022 किसे मिला है? ज्ञान चतुर्वेदी को। बिहारी सम्मान 2022 मिला है श्री डॉक्टर माधव हाडा को, और ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है 2022 दामोदर मावजे को। एक बार फिर से देख लीजिए, जो सरस्वती सम्मान 2022 मिला है वो शिवशंकरी को मिला है, ये वाला यहाँ पर हो जाएगा। और बिहारी सम्मान मिला है 2022 माधव हाडा को, ये हो जाएगा यहाँ पे। और ज्ञान चतुर्वेदी जी को क्या मिला है? तो ज्ञान चतुर्वेदी को व्यास सम्मान मिला है, ये हो जाएंगे यहाँ पर। आंसर इसका डी होगा, लेकिन एग्जैक्टली ये संबंध है। नेक्स्ट है, किस प्रौद्योगिकी कंपनी के द्वारा बाढ़ के पूर्वानुमान हेतु फ्लड हब नामक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ए, गूगल। गूगल प्रौद्योगिकी कंपनी द्वारा बाढ़ के पूर्वानुमान हेतु फ्लड हब नामक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। आज़ादी के 75 साल पूरे होने पर गूगल ने इंडिया की उड़ान अभियान लॉन्च किया है।
नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित पवनों में से कौन सी सहारा मरुस्थल से संबंधित है? और इसका आंसर हो जाएगा ए, हबूब। हबूब दक्षिण सहारा खासकर सूडान में चलने वाली रेत भरी गर्म एवं नम हवा है। यह ग्रीष्मकाल के में प्रारंभ में अधिक सक्रिय होता है। अगले प्रश्न पे चलते हैं कि क्रिकेट में एशिया कप 2023 का खिताब किस देश ने जीता है? और सही आंसर हो जाएगा बी, भारत। क्रिकेट में एशिया कप 2023 का खिताब भारत ने जीता है। रोहित शर्मा की कप्तानी में भारत ने एशिया कप क्रिकेट 2023 का खिताब श्रीलंका को हराकर जीता है। अगले प्रश्न पर चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? इनमें से कौन सुमेलित नहीं है? आंसर हो जाएगा C, silver electric bulb. Silver electric bulb सुमेलित नहीं है। विद्युत बल्ब में आर्गन गैस भरा जाता है। मैग्नीशियम का प्रयोग पटाखा बनाने या आतिशबाजी के लिए किया जाता है। यूरेनियम का प्रयोग परमाणु बम बनाने के लिए किया जाता है। और संरक्षण से बचाने के लिए धातुओं पर गैल्वेनीकरण किया जाता है, जिसमें जिंक की परत को चढ़ाया जाता है। नेक्स्ट है, निश्चेतक के रूप में प्रयुक्त हो सकने वाले पदार्थ कौन है? सही उत्तर का चयन कीजिए। आंसर हो जाएगा ए, क्लोरोफॉर्म और नाइट्रस ऑक्साइड। निश्चेतक यानी बेहोश या अचेत अवस्था में लाने के लिए क्लोरोफॉर्म तथा नाइट्रस ऑक्साइड का प्रयोग किया जाता है। नाइट्रस ऑक्साइड का फार्मूला क्या होता है? तो N2O होता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा श्वसन तंत्र के रोगों का उपचार किया जाता है? किसके द्वारा? और इसका सही आंसर हो जाएगा सी, फुफ्फुसीय रोग विशेषज्ञ द्वारा, यानी पल्मोनोलॉजिस्ट के द्वारा किया जाता है श्वसन तंत्र के रोगों का उपचार। अगर रुधिर रोग विशेषज्ञ होता है तो हीमेटोलॉजिस्ट कहलाता है, निश्चेतना विशेषज्ञ होता है तो एनेस्थीसियोलॉजिस्ट होता है, और त्वचा रोग विशेषज्ञ है तो डर्मेटोलॉजिस्ट होगा। नेक्स्ट है, अधिक नमक वाले अचार में जीवाणु मर जाते हैं क्योंकि? इसका आंसर हो जाएगा ए, इनके कोशिकीय द्रव संकुचित हो जाते हैं और इस तरह मर जाते हैं। 86 डिग्री फ़ारेनहाइट निम्नलिखित में से किसके बराबर है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, 30 डिग्री सेल्सियस है। इस एक फार्मूला है C - 0 बटा 100 - 0 बराबर F - 32 बटा 212 - 32। इसमें से F का मान रख लीजिए, C का मान निकल के आएगा 30 डिग्री सेल्सियस। अगला प्रश्न है, सूची 1 सूची 2 के साथ सुमेलित करना है। अब देखना है कि कौन सा इसका सही आंसर हो जाएगा। तो इसका जो आंसर हो जाएगा फॉर्मिक अम्ल चींटियों में, टार्टरिक अम्ल की अगर हम बात करते हैं तो यह है इमली में पाया जाता है, ग्लूटेमिक अम्ल की बात करते हैं तो यह है गेहूं में, और लैक्टिक अम्ल जो है वो है दूध में। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्न में से कौन परमाणु रिएक्टर के मंदक के रूप में कार्य नहीं करता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा इसका सही आंसर हो जाएगा B, cadmium rod. Cadmium rod परमाणु रिएक्टर के मंदक के रूप में कार्य नहीं करता है। परमाणु रिएक्टर में मंदक के रूप में बेरिलियम ऑक्साइड, भारी जल, ग्रेफाइट का प्रयोग करते हैं, जबकि नियंत्रण के लिए कैडमियम एवं बोरोन की छड़ों का उपयोग में लाया जाता है। नेक्स्ट है, कौन सी रक्त कोशिका अमीबा से समानता रखती है? और इसका सही आंसर हो जाएगा बी, WBC। WBC रक्त कोशिका अमीबा से समानता रखती है। WBC श्वेत रक्तकण बीमारियों से लड़ने में सक्षम होता है तथा WBC का कार्यकाल 2 से 4 दिनों का होता है। WBC को ल्यूकोसाइट्स भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से क्या किसी समतल दर्पण द्वारा किसी बिंब के बने प्रतिबिंब की एक विशेषता नहीं है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ए, वास्तविक। वास्तविक समतल दर्पण द्वारा किसी बिंब के बने प्रतिबिंब की एक विशेषता नहीं है। समतल दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब की प्रकृति आभासी एवं सीधी होती है। समतल दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार के बराबर होता है। नेक्स्ट है, इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों में मेमोरी का मात्रक बाइट होता है। 1 GB gigabyte का सही मान क्या होगा? आंसर होगा बी, 1024 MB होगा। एक बाइट बराबर 8 बिट होता है। मेमोरी का सबसे बड़ा मात्रक पीटाबाइट होता है, पीटाबाइट PB होता है। नेक्स्ट है, लेजर का उपयोग किसमें नहीं होता है? लेजर का उपयोग किसमें नहीं होता है? आंसर हो जाएगा डी, एटॉमिक रिएक्टर में लेजर का उपयोग नहीं होता है। लेजर का उपयोग कैंसर रोग के चिकित्सा में, होलोग्राफी में, CD, DVD, scanner, printer, photocopy machine, छपाई मशीन, ये सब में प्रयोग होता है। लेजर का फुल फॉर्म होता है light amplification stimulated emission of radiation. Next है, ठहरे हुए पानी में चमकदार कीचड़ युक्त हरे धब्बे बनते हैं। ठहरे हुए पानी में चमकदार कीचड़ युक्त हरे धब्बे बनते हैं और इसका सही आंसर हो जाएगा ए, शैवाल के कारण। शैवाल प्रायः पर्णहरित युक्त, संवहन ऊतक रहित, भ्रूण रहित, आत्मपोषी, सेलुलोज भित्ति वाले होते हैं। शैवाल में खाद्य पदार्थ प्रायः स्टार्च के रूप में उपस्थित रहते हैं। शैवाल ताजे पानी, गर्म जल के झरने, समुद्र, भीगी मिट्टी, पेड़ों के तनों या चट्टानों पर पाए जाते हैं। शैवाल के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो फाइकोलॉजी कहते हैं। एक समुद्री मील किसके बराबर होता है? आंसर हो जाएगा डी, 6080 फीट की दूरी के बराबर होता है एक समुद्री मील। और एक प्रकाश वर्ष जो होता है वो लंबी दूरी का मात्रक है। एक खगोलीय मात्रक बराबर 1.446 गुना 10 के पावर 11 मीटर होता है और एक फैदम बराबर 6 मीटर होता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि हॉर्स अक्षांश किसके वायुमंडलीय दाब कटिबंधों में होते हैं? और इसका सही आंसर हो जाएगा सी, उपोष्ण उच्च दाब। हॉर्स अक्षांश उपोष्ण उच्च दाब कटिबंधों में होते हैं। नेक्स्ट है, जब हम केचुए पर साधारण नमक छिड़कते हैं तो वह मर जाता है, इसका कारण क्या है?
और इसका कारण है ए, परासरणी प्रघात। जब हम केचुए पर साधारण नमक छिड़कते हैं तो केचुए की मृत्यु परासरणी प्रघात के कारण हो जाता है। परासरणी प्रघात के अंतर्गत केचुआ के शरीर से जल बाहर निकल जाता है। केचुआ को किसान का मित्र कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि किसी पदार्थ की मोलर विशिष्ट ऊष्मा क्षमता कितनी होती है? और इसका सही आंसर हो जाएगा डी, किसी पदार्थ की मोलर विशिष्ट उच्च क्षमता 1/mu into del Q बटा डेल होता है। किसी पदार्थ के 1 ग्राम मोल का तापमान 1 डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए जितनी ऊष्मा की मात्रा की आवश्यकता होती है उसे ही उस पदार्थ की मोलर विशिष्ट ऊष्मा कहते हैं। विशिष्ट ऊष्मा की इकाई जूल पर केजी केल्विन पर केजी होता है। नेक्स्ट है, मलेरिया रोधी दवा कुनैन के एक पौधे से बनाई जाती है, उस पौधे का क्या नाम है? और इसका आंसर हो जाएगा डी, सिनकोना। मलेरिया रोधी दवा का निर्माण सिनकोना नामक पौधे से होता है जिसे कुनैन कहते हैं। कुनैन सिनकोना पौधे के छाल का बना होता है। मलेरिया परजीवी की खोज किया था रोनाल्ड रॉस ने। नेक्स्ट प्रश्न है कि शरीर में भोजन एक लंबी ट्यूब से गुजरता है जो खाली स्थान है, और इसका सही आंसर हो जाएगा सी, मुख गुहा। मानव शरीर में भोजन की एक लंबी नली से गुजरता है जो मुख गुहा से शुरू होती है। आहार नाल की लंबाई औसतन 10 से 14 मीटर तक होती है। नेक्स्ट है, गलकंड वर्धित अबट्टू ग्रंथि को बढ़ना मुख्यतः किसकी कमी के कारण होता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा बी, आयोडीन के कारण होता है। इस बीमारी को सामान्यतः लोग घेघा रोग से भी जानते हैं। युवा व्यक्ति में HIV AIDS होने की आशंका निम्नलिखित लक्षणों में से एक किस एक में अधिकांशतः संबद्ध होती है? और इसका सही आंसर हो जाएगा डी, तीव्र दीर्घ अस्थायी शिरोवेदना। तीव्र दीर्घ अस्थायी शिरोवेदना। एड्स का फुल फॉर्म होता है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशिएंसी सिंड्रोम। यह एक विषाणु जनित रोग है। युवा व्यक्ति में HIV AIDS होने की आशंका तीव्र दीर्घ अस्थायी शिरोवेदना की अधिकांशतः संबंध होती है। HIV virus की मौजूदगी का पता लगाने के लिए एलिसा टेस्ट किया जाता है। नेक्स्ट है, जब हम अपनी पसंद को कुछ खाते हैं, पसंद का कुछ खाते हैं तो हमारे मुंह में पानी आ जाता है। यह वास्तव में पानी नहीं होता बल्कि तरल होता है, जो क्या है? आंसर हो जाएगा सी, लार ग्रंथि में स्रावित होता है। जब हम अपनी पसंद का कोई चीज़ खाते हैं या देखते हैं तो हमारे मुंह में पानी आ जाता है। यह वास्तव में पानी नहीं बल्कि लार ग्रंथि से स्रावित लार होता है। लार का प्रयोग भोजन को पचाने में किया जाता है। इसमें लगभग 98% पानी होता है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में कौन एक समूह है जो सिर्फ जैव निम्नकरणीय समूह है? आंसर हो जाएगा बी, काष्ठ, घास और चर्म। काष्ठ, घास, चर्म जैव निम्नकरणीय समूह का उदाहरण है। जैव निम्नकरणीय वह पदार्थ होता है जो जैविक प्रक्रम से अपघटित हो जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, कुत्ते के काटने से रेबीज हो सकता है, निम्नलिखित अन्य जानवरों में से कौन से रेबीज का कारण बन सकता है? आंसर हो जाएगा बी, चमगादड़। कुत्ता एवं चमगादड़ के काटने से रेबीज नामक रोग हो जाता है जो विषाणु जनित रोग है। बंदर के काटने से भी रेबीज रोग हो जाता है। नेक्स्ट है, नाइट्रोजन की समानता संयोजकता है और इसका सही आंसर हो जाएगा बी, 3। नाइट्रोजन की समानता संयोजकता 3 होती है। नाइट्रोजन रंगहीन एवं गंधहीन गैस है और ये हवा से हल्की है, जल में बहुत ही कम ही घुलनशील है। हाइड्रा की निमेटोसिस्ट में जहरीला तरल पदार्थ मौजूद है। हाइड्रा की निमेटोसिस्ट में जहरीला तरल पदार्थ मौजूद है और इसका आंसर हो जाएगा बी, हिप्पोटॉक्सिन। हाइड्रा की निमेटोसिस्ट में हिप्पोटॉक्सिन नामक जहरीला तरल पदार्थ मौजूद होता है। हाइड्रा में रक्त नहीं होता है। हाइड्रा में पुनर्जन्म का भी क्षमता पाया जाता है।
अगला प्रश्न मैथ सेक्शन से है। 7 सेंटीमीटर आधार त्रिज्या वाले 24 सेंटीमीटर ऊंचे शंकु को तैयार करने के लिए कितने क्षेत्रफल की लौह चादर की आवश्यकता है, जहां पाई का मान 22/7 लेना है। तो आर दिया हुआ है कितना, 7 दिया हुआ है, एच दिया हुआ कितना है, 24 है, तो एल बराबर निकल जाएगा अंडर रूट 7 के स्क्वायर प्लस 24 के स्क्वायर इक्वल टू अंडर रूट 625 बराबर 25 सेंटीमीटर निकल गया हमारा लेंथ। अब लौह चादर का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, लौह चादर का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, तो हो जाएगा formula pi r into r plus L. अब यहाँ पाई का मान भी दिया हुआ है, आर का मान भी निकला हुआ है और एल का मान भी निकला हुआ है। तो 22/7 गुना 7, 7 प्लस 25 कर देना है, तो हमारा निकल कर जो आ जाएगा वो 704 सेंटीमीटर स्क्वायर। आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट प्रश्न है, लघुत्तम अभाज्य संख्या क्या है, लघुत्तम अभाज्य संख्या, और इसका आंसर हो जाएगा ए, 2 जो है वो लघुत्तम अभाज्य संख्या होती है। अगला प्रश्न है कि वह लघुत्तम संख्या ज्ञात कीजिए जिसे 12, 18, 36 और 45 से विभाजित किए जाने पर क्रमशः 8, 14, 32 और 41 शेष रह जाता है। अगर हम 12 से 8 घटाते हैं शेष रह जाता है तो कितना होगा, 4। 18 में 14 घटाते हैं तो 4, यानी सब में जो है वो घटाने पर 4 शेष रह जाता है। तो हमारा जो अभीष्ट संख्या होगा वो कैसे निकलेगा, तो वो 12, 18, 36 और 45 के एलसीएम लेना है, जो जितना एलसीएम आएगा उसमें से 4 घटा देना है। तो 12, 18, 36, 45 का एलसीएम कितना आ रहा है, 180 आ रहा है, और उसमें से 4 घटा जाएगा देंगे तो हमारा जो निकल कर आ जाएगा 176, वही हमारा आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं कि नियत गति से पानी से भरे जाने वाले एक खाली तालाब को उसकी क्षमता का 3/5 भाग भरे जाने में 8 घंटे लगते हैं। पूरे तालाब को भरने में कितना और समय लगेगा, यानी सबसे पहले टोटल समय निकालेंगे, उसके बाद 8 घटा देंगे तो वही हमारा समय लगेगा।
तो 3/8 कितने में भरते हैं, तो 8 घंटे में। तो एक क्या हो जाएगा, तो 8 गुना 5/3 यानी 40/3 घंटे लगेंगे पूरा भरने में। तो अतिरिक्त समय कितना लगा, अतिरिक्त समय बराबर हो जाएगा 40/3 और जो 8 घंटा लग चुका है वो घटा देंगे तो हमारा निकल कर आ जाएगा 16/5 यानी 5 घंटा 20 मिनट। आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, पी एक कार्य को 9 दिन में कर सकता है, क्यू पी से 50% अधिक सक्षम है, तो क्यू को उसी कार्य को करने में कितना दिन लगेगा। तो आप इसे डायरेक्ट मार सकते हैं कि 50% सक्षम है तो 1.5 गुना काम करेगा और ये 9 दिन में है तो 1.5 से सिर्फ भागा दे देंगे तो आंसर हमारा निकल कर आ जाएगा। लेकिन एक और भी है कि क्यू द्वारा लिया गया समय कितना होगा, 9 गुना 100 बटा कितना, इससे 50% अधिक सक्षम है तो 150 कर देंगे तो आंसर आ जाएगा 6 दिन, डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, 16 आदमी एक कार्य को 15 दिन में पूरा कर सकते हैं, 24 बच्चे उसी कार्य को 20 दिन में कर सकते हैं, 8 आदमी और 8 बच्चे उस कार्य को कितने दिन में कर सकते हैं। तो कह रहा है कि 16 आदमी 15 दिन में कर सकते हैं, वही 24 बच्चे 20 दिन में कर सकते हैं, यानी एक आदमी बराबर 2 बच्चे हो गए, तो 8 आदमी बराबर कितना हो गया, 16 बच्चे। ये हमें बाद में यूज करने को मिलेगा। प्रश्न में कह रहा है कि 24 बच्चे कितने दिन में कर रहे हैं, 20 दिन में, तो 8 आदमी प्लस 8 बच्चे कितने दिन में करेंगे, गुना n हो जाएगा। अब 24 बच्चे तो यहाँ पर है, गुना 20 दिया हुआ है, और 8 मैन के बराबर कितना हो गया, 16 बच्चे, तो 16 बच्चे अब प्लस 8 बच्चे कितना हो गया, अब गुना ये n कर देंगे तो 16 प्लस 8 कितना हो गया, ये भी 24 बच्चे हो गए, गुना n। 24 बच्चे 20 दिन में करते थे तो ये भी 24 बच्चे कितने दिन में करेंगे, तो 20 दिन में, तो आंसर जो हमारा हो जाएगा वो हो जाएगा डी। नेक्स्ट प्रश्न है, 120 रुपये पर 4% स्टॉक या 80 रुपये पर 3% स्टॉक में कौन सा निवेश बेहतर है। 4% स्टॉक 120 में या 80 रुपया पर 3% स्टॉक में कौन निवेश बेहतर है। तो कैसे निकलते हैं, माना कि जो है कुल धन 120 तथा 80 का एलसीएम निकाल लेंगे तो माना कुल धन कितना हो जाएगा, 240 हो जाएगा। 120 और 80 का ये निकाल लिए हैं, एलसीएम निकाल लिए हैं। पहले स्टॉक में आय कितना है, 4% बटा 120 रुपया में और गुना 240 जो हमारा एलसीएम है तो आ जाएगा 8 रुपया। और दूसरे स्टॉक में क्या है, 3% है कितने पे, 80 रुपया पर, और ये 240 है, आंसर हो जाएगा 9 रुपया। यानी दूसरे स्टॉक में निवेश करना लाभप्रद है क्योंकि ये 9 रुपया दे रहा है, ये 8 रुपया का फायदा, तो आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं।
आयु में 8 वर्ष का अंतर होने पर दो भाइयों की आयु का योगफल 10 वर्ष बाद दुगना हो जाएगा। छोटे भाई और बड़े भाई की आयु का अनुपात क्या है? तो माना कि बड़ा भाई की आयु कितना हो जाएगा x है, तो छोटा भाई के कितना हो जाएगा x minus 8, क्योंकि 8 वर्ष का अंतर है। प्रश्न में कह रहा है कि 2 into x plus x minus 8 बराबर हो जाएगा, क्या हो जाएगा, x plus 10 plus x plus 10 minus 8। ये हमारा इक्वेशन निकल के आएगा। जब इसे सोल्व कीजिएगा तो x का मान आ जाएगा 14। अभिष्ट अनुपात क्या होगा, तो x minus 8 बटा x यानी 14 माइनस 8 बटा 14 बराबर 6 बटा 14 बराबर 3:7। इसका सही आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट प्रश्न है कि यदि 2x plus 3y बराबर 11/2 और xy बराबर 5/6 हो तो 8x³ plus 27y³ का मान क्या होगा? तो 8x³ plus 27y³ को लिख सकते हैं 2x³ plus 3y³, इसे हम लिख सकते हैं इस तरह इस विधि में। और ये a cube plus b cube के फॉर्म में है। इस क्या हो जाता है, a plus B के whole cube minus 3ab into a plus b होता है। अब आइए इसे तोड़ देते हैं। 2x plus 3y के whole cube minus 3 into 2x into 3y into 2x plus 3y, और यहाँ पर मान रख देना है 2x plus 3y के 11/2 और xy के 5/6 रख दीजिएगा। तो मान रखने पर आएगा 11/2 के होल क्यूब माइनस 18 गुना 5/6 गुना 11/2। सोल्व कीजिएगा तो 671/8 आएगा और इसका सही जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं कि दो संख्याओं का अनुपात 3:4 है और उनका लघुत्तम समावर्त 180 है, तो दूसरी संख्या क्या है? दूसरी संख्या क्या है? तो संख्या कितना कितना है, 3x है, 4x है, LCM क्या हो जाएगा, 12x हो जाएगा। अब प्रश्न से कह रहा है कि 12x बराबर 180 है तो x बराबर कितना हो जाएगा 15, तो 4x 60 हो जाएगा। तो आंसर हो जाएगा 4x जो दूसरी संख्या है 4 गुना 15 60 हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक स्कूल के 30 शिक्षकों का मध्य 60 वर्ष है तथा उनसे 60% की आयु का एक शिक्षक सेवानिवृत्त हो गया। उस स्थान पर 30 वर्ष की आयु के एक अन्य शिक्षक को नियुक्त किया गया। परिणाम स्वरूप शिक्षकों का मध्य आयु क्या होगा? तो इसे किस तरह हल करेंगे, तो शिक्षकों की आयु का योग कितना हो जाएगा, 30 गुना 60 बराबर 1800 हो जाएगा। नया मध्य बराबर क्या हो जाएगा, नया मध्य बराबर 1800 माइनस 60 प्लस 30 बटा 30 हो जाएगा, यानी 1770 बटा 30 बराबर 59 है। और इसका सही आंसर जो हो जाएगा माध्य एक वर्ष घट जाएगा, पहले 60 था अब 59 हो गया तो माध्य एक वर्ष घट जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, ए बी और सी की औसत आयु 84 वर्ष है, डी के शामिल होने पर औसत आयु 80 वर्ष हो जाती है। एक नया व्यक्ति जिसकी आयु डी से 4 वर्ष अधिक है ए के स्थान पर आ जाता है और बी सी डी और ई का औसत आयु 78 वर्ष हो जाती है। ए की आयु क्या है? इसे काफ़ी आराम से बनाना होगा। कैसे बनाना है ये देखते हैं। A plus B plus C बराबर क्या दिया हुआ है, 84 एवरेज गुना 3 बराबर कितना उम्र हो जाएगा, 252 वर्ष हो जाएगा। और A plus B plus C plus D बराबर हो जाएगा 80 गुना 4 बराबर 320 वर्ष हो जाएगा। तो डी का हमारा निकल जाएगा 320 माइनस 252 बराबर कितना, 68 वर्ष निकल जाएगा। तो ई कितना निकल जाएगा, ई बराबर 68 प्लस 4 निकल जाएगा 72 वर्ष। अब प्रश्न में क्या कह रहा है कि ई, अब क्या कह रहा है कि E plus B plus C plus D बराबर कितना होगा, 78 गुना 4 बराबर 312 वर्ष। B plus C plus D बराबर 312 माइनस 72 बराबर 240 वर्ष। तो ए कैसे निकल जाएगा, ए बराबर होता है A plus B plus C plus D को जोड़ देंगे और उसमें B plus C plus D को घटा देंगे, यानी 320 माइनस 240 बराबर 80 हो जाएगा। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 80 वर्ष। नेक्स्ट है, एक आदमी को अपने धन का 20.1/2 का नुकसान हो जाता है और शेष का 80% खर्च करने के बाद उसके पास 159 रुपये बचते हैं। शुरू में उसके पास कितना है? तो सबसे पहले अगर x है उसमें उसका कितना हो जा रहा है, 100 में चला जा रहा है, 41/2 है ना। और उसके बाद जो बचता है उसका 80% क्या करता है, खर्च करता है, यानी 20% बचता है। और 20% निकालने के बाद जो कितना हो जाएगा, 159 रुपया के बराबर हो जाएगा। यहाँ से x के मान निकालिएगा तो 1000 रुपया आ जाएगा। इसका सही आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट है, यदि मैं 5 किलोमीटर पर घंटा की गति से चलता हूं तो मेरी रेलगाड़ी 7 मिनट पहले छूट जाती है, परंतु यदि मैं 6 किलोमीटर पर घंटा की गति से चलता हूं तो मैं रेलगाड़ी को रवाना होने से 5 मिनट पहले स्टेशन पहुंच जाता हूं। मेरे घर और स्टेशन के बीच कितनी दूरी है? तो अभीष्ट दूरी बराबर जो हो जाएगा, अभीष्ट दूरी बराबर हो जाएगा चालों का गुणनफल, चालों का गुणनफल बटा चालों का अंतर गुना समय अंतरल। समय अंतर कितना था, 7 प्लस 5 बटा मिनट में है तो उसे घंटा में कर देंगे 60, यानी हो जाएगा 6 किलोमीटर। आंसर कितना हो जाएगा, डी। नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं। एक निश्चित अवधि के लिए 10% प्रति वर्ष की दर से 1800 पर चक्रवृद्धि ब्याज 378 रुपया है, वर्षों में समय ज्ञात कीजिए। एक फार्मूला होता है, आइए इसे यूज करते हैं। 378 बराबर हो जाएगा 1800 इंटू 1 प्लस 1 प्लस 10 होगा क्योंकि 10% का रहा है, बटा 100 के पावर n minus 1। बस इसे सोल्व कर देना है। 378 बटा 1800 इधर लेके चले गए हैं और प्लस सी जो माइनस में ये भी, तो प्लस 1 बराबर क्या हो जाएगा 100 इतना 11 बटा 10 हो जाएगा कि पावर n हो जाएगा। सोल्व कीजिएगा n बराबर 2 आएगा तो वही बस बराबर भी 2 हो जाएगा, आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट प्रश्न है n root के पावर एक्स स्क्वायर के पावर n/2 के होल स्क्वायर का मान क्या होगा। आइए इसे तोड़ते हैं। x के पावर 2 बटा n के पावर n बटा 2 के पावर 2 लिखते हैं बराबर एक्स स्क्वायर लिखते हैं, तो आंसर हो जाएगा हमारा डी एक्स स्क्वायर, क्योंकि जब इसे फिर और तोड़ेंगे तो ये एक्स स्क्वायर के फॉर्म में आ जाएगा। नेक्स्ट है यदि √3 के पावर 5 गुना 9 के स्क्वायर बराबर 3 के पावर n गुना 3 √3 तो n का मान क्या होगा। इसे किस तरह लिख सकते हैं, 3 इंटू 3 √3 लिख सकते हैं और गुना ये 3 के पावर इसे के पावर 2 है तो लिख सकते हैं 3 के पावर 4 बराबर 3 के पावर n गुना 3 √3 है। तो यहाँ से हम निकाल सकते हैं कि 3 के पावर 5 बराबर 3 के पावर n, ये कट गया तो हमारा n बराबर निकल के आ गया 5। सही आंसर हो जाएगा ए। अगले प्रश्न पे चलते हैं कि पिता एवं पुत्र की आयु का अनुपात 7:3 है, इनकी आयु का गुणनफल 756 है, 6 वर्ष बाद इनकी आयु का अनुपात क्या होगा। तो माना कि पिता की आयु कितना है 7x है और पुत्र की आयु 3x है। 7x गुना 3x बराबर 756 है, यानी 21 एक्स स्क्वायर बराबर कितना है 756, तो एक्स स्क्वायर बराबर हो जाएगा कितना 36, एक्स बराबर 6 हो जाएगा। अर्थात 6 वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात क्या होगा, तो 7 गुना 6 प्लस 6 बटा 3 गुना 6 प्लस 6 यही होगा, यानी 48 बटा 24 2:1। सही आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है 10 वर्ष पूर्व ए और बी की औसत आयु 20 वर्ष थी, आज ए बी और सी की औसत आयु 30 वर्ष है, 5 वर्ष बाद सी की आयु कितनी होगी। तो 10 वर्ष पूर्व ए और बी की आयु का योग क्या हो जाएगा, 2 गुना 20 यानी 40 वर्ष, और वर्तमान समय में ए और बी की आयु का योग 40 प्लस 20 बराबर 60 वर्ष, एवं ए बी और सी की वर्तमान आयु कितना हो जाएगा 30 गुना 3 बराबर 90 वर्ष। तो सी की वर्तमान आयु 90 माइनस 60 बराबर 30 वर्ष। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा नहीं, एवं 5 वर्ष बाद सी की आयु, वर्तमान में तो 30 वर्ष हुआ, एवं 5 वर्ष बाद सी की आयु पूछ रहा है तो 30 प्लस 5 हो जाएगा जोड़कर 35, आंसर हो जाएगा ए। गलती से 30 मत लगा दीजिएगा। नेक्स्ट है एक प्लॉट को 37,400 रुपया में बेचने से विनोद को 15% की हानि होती है, वह कितने रुपये में बेचे कि उसे 15% लाभ होवे। तो प्रश्न से कह रहा है कि 85% में अगर बेचता है 37,400 में तो कितना 15% की हानि हो, बेचे तो 15% लाभ है, यानी 115% बेचने पर, तो सही 115 बराबर कर देना है 37,400 बटा 85 गुना 115, तो हमारा निकल कर आएगा 50,600 रुपया। तो आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट प्रश्न है कि यदि 999x plus 888y बराबर 1332 है तो 888x plus 999y बराबर 555, तो x square minus y square किसके बराबर है। अगर इन दोनों को आप सोल्व कीजिएगा तो हमारा जो मान निकल के आ जाएगा x plus Y, दो इक्वेशन है, इसे इक्वेशन 1 और इक्वेशन 2 कर लीजिए, और इक्वेशन 1 तथा इक्वेशन 2 को अगर जोड़िएगा तो x plus Y बराबर आ जाएगा 1 और घटाइएगा तो x minus 1 बराबर 7 आ जाएगा। तो x square minus y square बराबर होता है x plus y into x minus y, यानी 1 गुना 7 बराबर 7। आंसर हो जाएगा हमारा कितना, सी 7। नेक्स्ट है निम्न में से घटते क्रम में कौन सी भिन्न है। तो सबसे पहले इसका मान देखना होगा कि 11/17 का मान जो होगा वो कितना है 0.647, 5/9 का मान है 0.555 इसका मान, और हमारा देखना है कि 7/11 का मान कितना होगा, 7/11 का मान होगा 0.636 और 8/15 का मान कितना होगा 0.533। तो हमारा आंसर हो जाएगा ए, घटते क्रम में करना है तो ए हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, दो संख्याओं का लघुत्तम समवर्त उनके महत्तम समवर्त से 45 गुना है। यदि एक संख्या 125 हो तथा लघुत्तम समवर्त एवं महत्तम समवर्त का योग 1150 हो तो दूसरी संख्या कितना होगा। इसे कैसे सोल्व करेंगे, तो सबसे पहले मसा बराबर x मान लेंगे, तो लसा बराबर कितना हो जाएगा 45x। अब प्रश्न क्या करें, x plus 45x बराबर हो जाएगा 1150, क्योंकि लघुत्तम और महत्तम का योग 1150 है, यानी 46x बराबर 1150 हो जाएगा। तो x का मान हमारा निकल जाएगा कितना, 25 है। अब लसा निकल जाएगा कितना हमारा, लसा हो जाएगा 125, क्योंकि 45 गुना 25 बराबर 1100, सॉरी 25 हो जाएगा लसा, और मसा निकल गया 25। तो दूसरी संख्या कैसे निकल जाएगा, तो 25 गुना 1125, अब पहली संख्या 125, आंसर हो जाएगा 225। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, क्या हो जाएगा बी 225। नेक्स्ट प्रश्न है कि अल्कोहल को 400 मिलीलीटर घोल में 15% अल्कोहल है, इनमें कितना शुद्ध अल्कोहल मिलाया जाए कि नए घोल में 32% अल्कोहल हो। तो इसका आंसर हो जाएगा बी 100 मिलीलीटर। आप इस तरह कर सकते हैं कि 100 मिलीलीटर में अल्कोहल की मात्रा कितना होगा, तो 400 मिलीलीटर में अल्कोहल की मात्रा कितना है, 400 गुना 15/100 कीजिएगा तो आंसर हो जाएगा 60 मिलीलीटर। अब पानी की मात्रा कितना हो गया, तो 400 माइनस अल्कोहल कितना है 60, तो यानी 340 मिलीलीटर। नए घोल में शुद्ध 1 मिलीलीटर अल्कोहल मिलाने पर, यानी 60 प्लस x बटा 400 प्लस x बराबर क्या हो जा रहा है 32 बटा 100, 32%। तो 32 बटा 100, यहाँ से x का मान निकालिएगा तो 100 आ जाएगा, यानी मिलाए जाने वाले अल्कोहल की मात्रा 100 मिलीलीटर, आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, जब थीटा 45 डिग्री हो तो sec theta plus cosec theta का मान क्या होगा? तो सेक 45 डिग्री रख देते हैं, कोसेक 45 डिग्री रखते हैं, तो सेक 45 का मान जो होता है वो √2 होता है, कोसेक 45 का √2 होता है, यानी 2 प्लस √2 प्लस √2 बराबर 2 √2 हो जाएगा, आंसर हो जाएगा डी। अगले प्रश्न पे चलते हैं। निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न में दिए गए विकल्पों से संबंधित अक्षरों या संख्या को चुनिए, किस तरह ये अरेंज किया गया है। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले किस है, एम को चेक किया है, क्या में बदला है, आर। एम को अगर हम देखते हैं आर में नहीं, एम को एम यही लिखा है और पी को बदला नहीं है, उसे बस जगह को चेंज किया गया, यहाँ लिखा है। आर को कहाँ लिखा है तो यहाँ पे लिखा है, तो भी को यहाँ लिखा है। उसी तरह एस ओ पी टी को जगह चेंज करना है, एस को यहाँ लिखना है, ओ को क्या लिखना है, एस से पहले लिखना है, और पी को कहाँ लिखना है, ओ से पहले लिखना है, और टी को लास्ट में लिखना है, यानी हो जाएगा हमारा आंसर डी पोस्ट। 7 53 173, यानी 7 53 कैसे लिखा गया है, तो 7 के स्क्वायर प्लस 4 करते हैं, 17 49 प्लस 4 कितना हो जाएगा 53। उसी तरह अगर हम 13 के स्क्वायर प्लस 4 करते हैं तो हमारा 173 आ जाएगा, आंसर हो जाएगा बी। तत्व मीमांसा सृजन ज्ञानी मीमांसा, उसके बाद क्या होगा? जिस प्रकार तत्व मीमांसा का संबंध सृजन से है, उसी प्रकार ज्ञानी मीमांसा का संबंध ज्ञान से होगा, तो आंसर हो जाएगा बी। अगले प्रश्न पे चलते हैं कि शोभा आशीष की भतीजी है, प्रिया आशीष की माँ है, कमला प्रिया की माँ है, हरि कमला का पति है, कृष्णा हरि के सास है, शोभा का हरि से क्या संबंध है? काफ़ी एकदम एक दूसरे का संबंध के बारे में, कमला है वो किसकी माँ है तो वो प्रिया की है, प्रिया किसकी माँ है तो वो आशीष की है, आशीष किसके अंकल है तो शोभा के हैं, और कमला के पति कौन है तो वो हरि है, और कमला की माँ जो है वो कृष्णा है, और हरि के ये सास भी हुए। तो शोभा हरि के क्या लग जाएंगे, ग्रैंड नीस लग जाएंगे, क्या, ग्रैंड नीस। तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो बी हो जाएगा। नेक्स्ट है, मोहन 15 किलोमीटर उत्तर दिशा में चलता है, फिर वह बाएं मुड़ जाता है। 15 किलोमीटर उत्तर दिशा में चलता है, फिर बाएं मुड़ जाता है और 10 किलोमीटर चलता है, बाद में फिर बाएं मुड़कर 15 किलोमीटर चलता है। अब वह किस दिशा में चल रहा है, तो ये दक्षिण दिशा में चल रहा है, आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट प्रश्न है कि यदि अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए तो बाईं ओर से 15वां अक्षर कौन सा होगा? बाईं ओर से, यानी ZYXW लिखा जाए और इधर से ही चेक करें तो 15वां अक्षर जो होगा वो एल पे होगा। कहाँ पे होगा? एल पे होगा। आंसर हो जाएगा डी। निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न में उसे चुनिए जो अन्य तीनों विकल्प से भिन्न है। इसका जो आंसर हो जाएगा, आइए देखते हैं, इसे लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, TENNIS tennis लिख सकते हैं, TENNIS tennis. अगर हम इससे लिखें तो ये होगा स्टोमच। क्या लिखा हुआ? स्टोमच। ये लिखा हुआ है क्रिकेट, CKET cricket, और ये लिखा गया है फुटबॉल, यानी सब खेलने वाला है और ये पेट है। प्रत्येक विकल्प में अक्षरों में सार्थक है, लेकिन बी को छोड़कर अन्य खेल का नाम है, अन्य खेल का नाम है लेकिन ये खेल का नाम नहीं है, तो आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट है लॉकेट, बाजूबंद, चूड़ियाँ और कंगन में कौन डिफरेंट है? आंसर हो जाएगा ए लॉकेट। बाजूबंद, चूड़ियाँ, कंगन ये सभी हाथ में पहना जाता है, जबकि लॉकेट गला में पहना जाता है, इसलिए लॉकेट भिन्न है। नेक्स्ट देखते हैं कि गेंदबाज, बल्लेबाज, गोलकीपर, अंपायर्स में कौन भिन्न है? आंसर हो जाएगा सी गोलकीपर। गेंदबाज, बल्लेबाज, अंपायर सभी क्रिकेट में यूज होते हैं, जबकि गोलकीपर फुटबॉल खेल में यूज होते हैं। आंसर हो जाएगा सी। 63, 53, 49, 50 में कौन सा भिन्न है? और इसका सही आंसर हो जाएगा डी 50। 63, 49, 55 सभी विषम संख्या, जबकि 50 सम संख्या है, तो भिन्न हो जाएगा 50। नेक्स्ट है निम्न में से कौन अंग्रेजी अक्षर वर्णमाला के क्रमानुसार है? और इसका आंसर हो जाएगा डी ये है, क्योंकि I J K L M सभी +1 +1 +1 से बना हुआ है, तो क्रमानुसार है डी। पी क्यू से छोटा है परंतु टी से लंबा है, आर सबसे लंबा है तथा एस पी से छोटा है परंतु सबसे छोटा नहीं। ऊंचाई के घटते क्रम में अंतिम से दूसरा कौन होगा? तो इसमें जो बनेगा R greater than Q greater than P greater than S greater than N बनेगा। पूछ रहा है एस के बारे में, तो आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट है निम्नलिखित शब्दों को अंग्रेजी शब्दकोश में दिए गए क्रम के अनुसार लिखते हैं और बताते हैं कि कौन होगा। तो सबसे पहले जो लिखाएगा वो कौन लिखाएगा? ये लिखाएगा। दूसरे ट्रैम्पोलाइन पहले लिखाएगा, उसके बाद इक्वलाइजर लिखाएगा दूसरे नंबर पे, तीसरे नंबर पे लिखाएगा ये, चौथे नंबर पे लिखाएगा ये, और पांचवें नंबर पे लिखाएगा ये। इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी 5 2 3 1 4। अक्षरों का कौन सा समूह खाली स्थानों पर क्रमवार रखने में दी गई अक्षर श्रृंखला को पूरा करेगा? इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा, ये रख के देखते हैं, ई होगा, यहाँ पर ई, यहाँ पर बी रखते हैं, यहाँ पर डी रखते हैं, यहाँ पर डी रखते हैं, यहाँ पर बी रखते हैं, और ये बनता है क्या, इस तरह का एक सीरीज बनेगा E B D D E B D D E B D D E B D D। तो आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं कि 52 बच्चों की एक कक्षा में बिलाल का स्थान नीचे से 11वां, बस सलमान बिलाल से 9 स्थान ऊपर है, ऊपर से सलमान का क्या स्थान है? तो बिलाल का नीचे से स्थान 11वां है, सलमान का नीचे से स्थान क्या हो जाएगा? तो 11 प्लस 9 बराबर 20वां, अर्थात सलमान के ऊपर से स्थान कितना हो जाएगा? 52 माइनस 20 प्लस 1 बराबर 33वां, क्योंकि टोटल 52 बच्चा है, तो आंसर हो जाएगा बी 33वां।
नेक्स्ट है, दिए गए विकल्पों में सही विकल्प चुनना है, पूरा करना है जो पद लुप्त है। तो आइए देखते हैं, 91 273 ये सब किस तरह है। 273 में 91 घटाएंगे तो कितना होगा, 182 है, यानी 182 जोड़ा गया है। इसमें भी 182 जोड़ा गया है, इसमें भी 182 है, इसमें भी अगर 182 जोड़ेंगे तो हमारा क्या निकल के आ जाएगा, 819 आ जाएगा, यानी 637 प्लस 182 बराबर 819। इसका सही आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं क्या क्या है। अगर हम ए से बी करते हैं कितना, +1 में गया है, जी से +1 करेंगे तो एस जाएगा, एम से एन जाएगा और एस से टी, सभी +1 +1 जा रहा है। और देखना है कि ये सी किससे है, तो ये नेक्स्ट वाला से है सी। एस से +1 टी हुआ, बी से +1 जाएगा सी, और यू से +1 करना है तो हमारा जो निकल कर आ जाएगा वो हो जाएगा भी, यानी आंसर एक ही से निकल जाता है भी से, बाकी सभी हम कीजिएगा तो इसी तरह होगा +1 +1 का। 7 4 7 12 21, ये किस तरह है, अगर इसे हम देखते हैं तो ये +3 गया है, इसमें +5, इसमें +9 और इसमें जाएगा कितना, +17। अगर हम करते हैं, अगर 3 5 9 उसके बाद अगर 17 करते हैं ऑप्शन के अनुसार, तो अगर सपोज that 38 आता है और ये किस सीरीज में है, 3 5 से 2 होगा, एक बार और चलना होगा, 5 से 9 कितना 4 है और 9 से 17 8 है, यानी 2 2 दूनी 4, 4 दूनी 8, यानी इस तरह के सीरीज में है, तो आंसर हो जाएगा 38। नेक्स्ट है, विकास जमीन से उठकर खड़े होने में 15 सेकंड और जमीन पर बैठने में 11 सेकंड का समय लेता है। वह इस प्रक्रिया को कुछ समय तक जारी रखता है। 93 सेकंड में वह कितनी बार खड़ा होगा? तो विकास को जमीन पर बैठने में लगा समय 11 सेकंड और खड़ा होने में लगा 15 सेकंड है, तो 15 प्लस 11, 15 प्लस 11 आप काउंट करते जाइएगा, 15 प्लस 11 प्लस 15 प्लस 11 प्लस 15 प्लस 11 प्लस 15 बराबर 93 सेकंड होगा, यानी कुल 4 बार खड़ा होगा। आंसर हो जाएगा कितने बार, 4 बार। नेक्स्ट प्रश्न है, माँ की आयु उसकी पुत्री की आयु से 3 गुना है। 6 वर्ष पहले माँ की आयु पुत्री की आयु से 5 गुना थी। 6 वर्ष पहले पुत्री की आयु क्या थी? माना कि पुत्री की आयु क्या है, x है, माँ की आयु कितना हो गया, 3x है। तो प्रश्न में कह रहा है 3x minus 6 बराबर 5 गुना x minus 6, 2x बराबर 24, तो x बराबर कितना हो जाएगा, 12। तो 6 वर्ष पहले पुत्री की आयु क्या हो जाएगा, 12 माइनस 6 बराबर 6 वर्ष, आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, एक व्यक्ति ने एक महिला की तरफ इशारा करके कहा कि वह मेरे एकमात्र चाचा के भाई के पुत्र की पत्नी है, उस महिला का उस व्यक्ति से क्या संबंध है? इसका जो है आंसर हो जाएगा ए, भाभी संबंध है, आप इसे बना लीजिएगा। नेक्स्ट है, यदि SWTFP को इतना कोड और इस तरह के इतना कोड को लिखा जाए तो इसे किस कोड में लिखा जाएगा? तो आप डायरेक्ट आप देख सकते हैं, T के लिए 4 है, P के लिए कितना है और इसी तरह K के लिए कितना है, K के लिए 2 है, T के S के लिए अगर हम देखते हैं तो कितना हो जाएगा, 1 है, टी के लिए 4 है, एल के लिए 3 है, एफ के लिए कितना है 6 है और पी के लिए 7 है। 24 367 हो जाएगा, आंसर हो जाएगा बी। अगला है, यदि निश्चित कोड में 482 का अर्थ ये है, 578 का अर्थ ये है, 286 का अर्थ इस तरह है, तो लाइफ के लिए निम्नलिखित में से क्या कोड है? काफ़ी आसान प्रश्न है, इसे सोल्व कीजिए, इसका आंसर आएगा डी 4। निम्नलिखित अक्षरों में से विकल्पों में से वह शब्द चुनिए जो दिए गए शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता है। तो देखिए ये यहाँ पर अक्षर दिया हुआ है, इसमें से कौन सा है जो नहीं बनाया जा सकता है? इसका आंसर हो जाएगा बी, रिप्रेजेंट नहीं बनाया जा सकता है, क्योंकि मूल शब्द में अक्षर ई 3 बार नहीं है। कितने बार है? 3, 2 ही बार है। नेक्स्ट है, प्रश्न में एक संख्या श्रृंखला दी गई है, इसमें से एक संख्या गलत है, गलत संख्या को चुनिए। 130, 126, 110, 78, 10 में कौन सा गलत है? अगर 126 से अगर देखा जाए, 130 से 126 गया है, 2 के पावर 2 माइनस हुआ है, 126 से ये 4 के पावर स्क्वायर हुआ है, 110 से 78 6 के पावर स्क्वायर होना चाहिए, माइनस में जाना चाहिए, तो वो 74 आना चाहिए। 110 में 36 घटाएंगे तो 74 आएगा, और 74 से 8 के स्क्वायर घटाएंगे तो 10 आ रहा था, ये बिल्कुल सही है, तो आंसर हो जाएगा जो 78 है वो गलत है, तो आंसर हो जाएगा बी। एन वर्ण से शुरू करके और किसी भी वर्ण को पुनरावृत्ति किए बिना टोन शब्द से कितने सार्थक अंग्रेजी शब्द बनाए जा सकते हैं? तो आंसर हो जाएगा बी 1। टोन में सार्थक शब्द बनाए जा सकते हैं क्या? तो NOTE note. अगला है कि एक निश्चित कोड को बिल्डर को इस तरह रूप में लिखा जाता है, तो उसी कोड में इसे कैसे लिखा जाएगा? तो सबसे पहले देखना है कि कैसे लिखा, BUILDER है, और इधर JBCKSFE है। तो यहाँ क्या है कि B से एक प्लस सभी में किया है, यू से इसे, और ये तिरछे तिरछे किया है। अगर L को क्या है कि डायरेक्ट प्लस माइनस 1 कर दिया है और इसमें से फिर से प्लस प्लस 1 किया है, यानी इस तरह जो सीरीज बना है इसमें जो है वो प्लस 1 है, डायरेक्ट वाला को माइनस 1 है, और फिर से जो सीरीज बनता है उसमें प्लस 1 है। ऐसे इसी तरह अगर इसे लिखिएगा तो आंसर जो हमारा आएगा वो हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, प्रश्न चिन्हों के स्थान पर क्या आएगा? प्रश्न चिन्हों के यानी यहाँ पर क्या लिखेंगे कि ये हमारा इक्वेशन सेटिस्फाइड हो जाएगा। तो अगर हम यहाँ पे 3 लिखते हैं तो ये हमारा सही होगा, इसका आंसर हो जाएगा डी। समीकरण को पूरा करने के लिए संबंधित संख्या ज्ञात कीजिए। यदि 879 बराबर 8 और 625 बराबर 1 है तो 785 के बराबर क्या होगा? तो 879 से 8 कैसे लिखा है? 9 प्लस 7 अगर करते हैं माइनस 8 घटाते हैं, ये दोनों को जोड़ते हैं और ये घटाते हैं तो हमारा 8 आता है। उसी तरह 625 में अगर 5 प्लस 2 जोड़ते हैं, 6 घटाते हैं तो 1 आएगा। लास्ट अगर 785 के 8 प्लस 5 माइनस 7 करते हैं तो आंसर हो जाएगा 6, इसका सही आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट प्रश्न, निम्नलिखित प्रश्नों में से बराबर का अर्थ भागा देना है, प्लस का अर्थ ये करना है। इसी तरह के करके गलत व्यंजक ज्ञात कीजिए। इसमें से कौन है जो गलत व्यंजन है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी। ये जो है वो बदलने पर हमारा -7 बराबर 11 आएगा, इसलिए ये विकल्प गलत है, बाकी सभी सही है। नेक्स्ट है, स्टार प्रतीकों को बदलने के लिए दिए गए समीकरण को संतुलित करने के लिए अंक गणितीय प्रतीकों का सही संयोजन क्या होगा? तो इसका आंसर होगा, इस काफ़ी आसान प्रश्न है, इसे सिर्फ रख के सोल्व कर देना है, आंसर हो जाएगा सी। अगले प्रश्न पर चलते हैं, 132 से 134। निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से लुप्त अंक ज्ञात करना है। आइए देखते हैं लुप्त अंक क्या होगा। जिस प्रकार 20 प्लस अगर हम करते हैं, 20 प्लस 8 तो 28 होता है, और 28 प्लस 8 करते हैं तो 36 होता है। 15 प्लस क्या कर किया हुआ है 10, इसमें 10 8 10, अब ये 12 12 जाएगा। 30 प्लस 12 हो जाएगा 42, अब 42 प्लस 12 करेंगे तो हो जाएगा 54। इसका जो सही आंसर हो जाएगा हमारा क्या निकल कर आ जाएगा, वो हो जाएगा 54। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। 15 11 25 ये किस तरह के श्रृंखला दिया गया है। 15 गुना अगर हम 5 करते हैं और क्या करते हैं 7 इसमें से जोड़ते हैं, 15 पचे 75 और प्लस 7 तो आ जाता है 82। उसी तरह 11 गुना 7 77 करते हैं, प्लस 6 जोड़ते हैं तो 83 आ जाता है। 25 गुना 2 करेंगे 50 और प्लस 7 जोड़ेंगे तो आ जाएगा 57। सही आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट किस तरह है कि 12 प्लस 19, 12 प्लस 19 कितना हो जाएगा और प्लस 2 अगर करते हैं तो 33 हो जाएगा। उसी तरह 54 प्लस 18 करेंगे प्लस 2 करेंगे तो 74, 2 अपने मन से करना है। इसमें से 36 और प्लस 17 और प्लस 2 करेंगे तो हमारा निकल के आ जाएगा 55। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कितना, तो 36 बी हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे 36 ऐड किए हैं। नेक्स्ट है, एक व्यक्ति 8 किलोमीटर पश्चिम की ओर यात्रा करता है, फिर बाईं ओर मुड़कर 6 किलोमीटर चलता है। अब वो अपने प्रारंभिक स्थल से कितनी दूरी है, 8 है और ये 6 है, तो हो जाएगा 6 के स्क्वायर प्लस 8 के स्क्वायर के अंडर रूट हमारा आ जाएगा कितना, अंडर रूट 100 बराबर 10 किलोमीटर। आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, एक कथन दिया गया जिसके आगे दो निष्कर्ष है, कथन और निष्कर्ष का प्रश्न है। आइए सोल्व करते हैं। पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है और सूर्य पृथ्वी के चारों ओर नहीं घूमता है, ये कथन है। अब देखना है कि इसमें से निष्कर्ष क्या है। केवल पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है, ये गलत है। पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है, केवल नहीं। सूर्य पृथ्वी के चारों ओर नहीं लेकिन अन्य ग्रहों के चारों ओर घूमता है, ये भी गलत है, ये भी गलत है। तो आंसर हो जाएगा ना तो निष्कर्ष 1 और ना ही 2 निकलता है। यदि दक्षिण पूरब उत्तर हो जाता है, उत्तर पूरब पश्चिम हो जाता है, सभी दिशाएं उसी के अनुसार बदल जाती है, तो पूरब के लिए नई दिशा क्या होगा, तो आप इसे बना दीजिएगा। इस साइड को हम लोग क्या करते हैं, पूरब बोलते हैं, इधर हमें दक्षिण बोलते हैं और इधर पश्चिम, और जो बचा है वो उत्तर। इस पर सोल्व कीजिएगा, इसका जो आंसर आ जाएगा वो हो जाएगा उत्तर पश्चिम।
नेक्स्ट है, बाग में सभी पौधे फूल वाले पौधे हैं, बाग में कुछ पौधे डाकवुड के हैं, बाग में सभी डाकवुड फूल वाले पौधे हैं। यदि कथन 1 और 2 सही है तो कथन 3 कैसा होगा? इसका आंसर हो जाएगा बी सही होगा, क्योंकि सभी पौधे डाकवुड फूल वाले पौधे हैं, अतः कथन 3 सही होगा। नेक्स्ट है, वह उत्तर आकृति ज्ञात कीजिए जिससे प्रश्न आकृति में दिए गए खंड काटे गए हैं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा, ये आंसर हो जाएगा डी, आकृति डी प्रश्न आकृति के सभी खंड सम्मिलित है। नेक्स्ट है, दी गई आकृति में कितने त्रिभुज है? इसमें कितने त्रिभुज है तो आप काउंट कर लीजिएगा, 1 2 1 2 1 2, यानी 1 + 2 3, 1 + 2 3, 1 + 2 3, यानी 3 3 6 3 9, आंसर हो जाएगा 9 त्रिभुज। अगला है, नीचे एक पासे की 4 स्थितियां दी गई है, ज्ञात कीजिए कि कौन सी संख्या 2 के सामने की ओर है। तो आप देख लीजिए, इसे 3 4 3 4 कॉमन है, यानी 2 के अपोजिट जो होगा वो 5 होगा। इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा डी। अगला प्रश्न है आकृति वाला कि कौन सी उत्तर आकृति प्रश्न आकृति के प्रतिरूप को पूरा करेगी। यहाँ पर कौन सा आएगा? इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो है सी, ये भराएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी आकृति पुरुषों, वृद्ध पुरुषों और अविवाहित पुरुषों के बीच सही संबंध को दर्शाता है? इसका जो आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर इसे हम पुरुष कह सकते हैं, यहाँ पर वृद्ध कह सकते हैं, यहाँ पर अविवाहित, तो आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, प्रश्न के एक अक्षर श्रृंखला दी गई है, इसमें एक अक्षर गलत है, गलत अक्षर को चुनना है। आइए देखिए श्रृंखला किस तरह है। ई से आई है +4 गया है, ओ से एस है +4 है, सभी में +4 +4 जा रहा है। तो हमें देखना है कि क्यू से जो भी गया है वो +4 में यू जाएगा, ना कि भी, तो आंसर जो है वो सी गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित आकृतियों में त्रिभुज क्या है? विद्यालय शिक्षकों का, और जो वर्ग है वो वर्ग विवाहित लोगों का और वृद्ध संयुक्त परिवारों का है। तो आइए देखना है कि कौन सा क्षेत्र जो है उन विवाहित लोगों को दर्शाता है जो संयुक्त परिवार में तो रहते हैं किंतु विद्यालय के शिक्षक नहीं है, और इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी। कौन सा क्षेत्र? डी क्षेत्र, ये दिखा रहा है। नेक्स्ट है, दिए गए प्रश्नों के कागज के टुकड़ों को प्रश्न आकृतियों में दिए गए ढंग से मोड़कर काटा गया है। उन विकल्प आकृतियों में से ऐसी आकृति को चयन करें जो खोलने पर दिखाई देगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कौन सा? ये देखते हैं, इसका जो सही आंसर हो जाएगा खोलने पर, अगर इसे खोलते हैं तो क्या दिखाएगा? तो ये डी दिखाई देगा। पहले इधर खोलना है फिर उसके बाद करना है, तो आंसर होगा डी। नेक्स्ट है, दिए गए विकल्पों को चुनकर प्रश्न आकृति के लुप्त भाग को पूरा कीजिए, कौन सा इसमें होगा? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए, ये यहाँ पर आ जाएगा।
अगला प्रश्न है, अब फिर से आकृति वाला है, इसमें प्रश्न आकृति निहित है। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए। क्या हो जाएगा? सही आंसर ए हो जाएगा। प्रश्न आकृति का जो प्रश्न होता है वो काफ़ी ईजी होता है, इसलिए यहाँ पर सिर्फ आंसर बता दिया जा रहा है। एक दिन में कितनी बार किसी घड़ी की सुइयां एक दूसरे के विपरीत दिशा में होगी? तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी, 22 बार होती है। घड़ी की सुई 12 घंटे में 11 बार एक दूसरे के विपरीत दिशा में होती है, क्योंकि 5 बजे से 7 बजे के बीच सीमा एक बार 6 बजे विपरीत दिशा में होती है। स्पष्ट है कि एक दिन में 22 बार एक दूसरे के विपरीत होगी। अगला है, एक दर्पण एमएन दिया गया है तो उसका प्रतिबिंब कैसा बनेगा? यहाँ पर दर्पण इधर है तो ये जो प्रतिबिंब बनेगा ये बनेगा किधर, कैसा? तो इस तरह बनेगा, इस तरह और इस तरह बनेगा, इधर रहेगा, इधर रहेगा। तो आंसर हो जाएगा डी। ये था बिहार एसएससी के प्लेटफॉर्म के टेस्ट सीरीज नंबर 20 का सॉल्यूशन। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।